आज हम आपको ऐसे मंदिर ले जा रहे हैं जो इन दिनों चर्चा का केंद्र बना हुआ है। ये मंदिर सुदूर दक्षिण के तेलंगाना राज्य में स्थित है। यहाँ आदि शक्ति का ऐसा स्वरूप विराजमान है जिसे देखकर आस्था और भी कई गुणा बढ़ जाती है। दोस्तों, आप हम सभी जानते हैं कि देश की जड़ों में धर्म की लपटें कितनी गहरी हैं। भारत का शायद ही ऐसा कोई इलाका होगा जहां भगवान से जुड़ी कोई कहानी या कोई निशानी मौजूद ना हो। भारत में कई ऐसे मंदिर हैं जिसकी अपनी खासियत है। कहीं भगवान को भोग मिलने में देरी हो जाती है तो भगवान की मूर्ति सूख जाती है, तो कहीं सालों से दीपक जल रहा है, तो कहीं भगवान की मूर्ति से माहवारी का खून निकलता है। जब लोग इन चीजों को अपनी आंखों से देखते हैं तो उनका विश्वास और भी गहरा हो जाता है। महाकाल के भैरव मंदिर को ही देख लीजिए, यहाँ भगवान की मूर्ति को शराब का भोग लगता है और वो भोग यानी शराब देखते ही देखते गायब हो जाता है। यह सब देखकर मन में सवाल उठता है कि आखिर ऐसा कैसे मुमकिन है। इस कड़ी में सोशल मीडिया पर एक और वीडियो वायरल हो रहा है, जहां देखते ही देखते मां की आंखें बंद हो जाती हैं। जी हां, वीडियो को जिस किसी ने देखा है वो आश्चर्यचकित है। वीडियो तेलंगाना का बताया जा रहा है, जहां स्थित मां भद्रकाली धाम में वो होता है जिसे देखकर हर श्रद्धालु हैरान है। शिवलिंग की तरह ही मां भगवती का यहां अभिषेक किया जाता है। दरअसल इस मंदिर में स्थापित मूर्ति का हल्दी से अभिषेक किया जाता है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि जब मां का अभिषेक होता है तो वो अपने नेत्र बंद कर लेती हैं। यह अद्भुत नजारा जितना हैरान करने वाला होता है उतना ही आस्था को कई गुना बढ़ा देता है। अब तक इस वीडियो को लाखों बार देखा जा चुका है। कुछ लोगों के मुताबिक इस मूर्ति का निर्माण ही ऐसे हुआ है कि जैसे ही हल्दी डलती है मूर्ति के नेत्र बंद जैसे लगने लगते हैं। लेकिन कई ऐसे लोग हैं जो इसे किसी चमत्कार की तरह देखते हैं। चलिए आपको अब थोड़ा इस मंदिर के इतिहास की सैर करवा देते हैं। माना जाता है देवी भद्रकाली को समर्पित यह मंदिर देश के प्राचीनतम मंदिरों में से एक है। माना जाता है इसका निर्माण चालुक्य वंश के शासक पुलकेशिन द्वितीय ने 625 ईसा पूर्व में निर्मित किया था। हिंदू मान्यता के अनुसार देवी काली को ही भद्रकाली के रूप में यहाँ पूजा जाता है। मंदिर के अंदर देवी के आठों भुजाओं को कवचों से सजाया जाता है। ऐसा भी सुनने को मिलता है कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंदिर जीर्ण शीर्ण हो गया था, लेकिन 20वीं शताब्दी में इसकी तरफ ध्यान दिया गया है और आज भद्रकाली का ये मंदिर प्राकृतिक चट्टानों के बीच सूर्यास्त के समय अद्भुत लगता है। तो दोस्तों, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। और क्या आप भी विश्वास करते हैं ऐसे चमत्कारों पर? जरूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।